हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम करेंगे 7th August के Important Current Affairs. काफ़ी दिन से आपकी क्लासेस सिस्टमेटिक तरीके से नहीं आ पा रही थी, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, लेकिन कल से आप लोगों की क्लासेस बिल्कुल रेगुलर बेसिस पे आएंगी, रोज़ आपको क्लासेस मिलेंगी। तो आज हम 7 August के Important Current Affairs करेंगे करेंगे। कल आपको 8 और 9 तारीख के मिल जाएंगे। फिर एक सिस्टमेटिक तरीके से क्लासेस चलती रहेंगी। और आप लोगों को बता दूं, जो लोग भी ये चैनल पे हैं, आपके लिए एक मैसेज है ऑलिव बोर्ड की तरफ से। आज ऑलिव बोर्ड का बर्थडे है, तो आज ऑलिव बोर्ड ने 8 और 9 August के लिए जितने भी जे एंड के के स्टूडेंट्स हैं जो JKSSB या फिर JKPSC के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, आपको 30% ऑफ देने की बात की है। आप लोगों को कोड यूज़ कर लेना है पार्टी का, वहाँ पे आप लोग लिख लीजिए लिख लीजिएगा, आपको 30% डिस्काउंट मिल जाएगा। और ये सिर्फ 2 दिन के लिए ही अवेलेबल होगा। अभी तक जितने भी डिस्काउंट है, मैक्सिमम हमने 27% देखा था स्कॉलरशिप का, बट ये 30% डिस्काउंट मिल रहा है। आप लोग चाहें तो इंडिविजुअल कोर्सेज पे भी आप ये अप्लाई कर सकते हैं, जैसे जिसको सिर्फ नोट्स चाहिए या जिसको सिर्फ मॉक टेस्ट चाहिए, आप लोग चाहें तो ये कर सकते हैं। तो ये वीडियो लेक्चर, समरी नोट्स या टेस्ट सीरीज सबके लिए एप्लीकेबल होगा। आप लोग जाके ऑलिव बोर्ड की ऐप को डाउनलोड करके वहाँ से अवेल कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर। आज के करंट अफेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे, 2 से 3 क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, अभी हाल ही में इंडिया का पहला वाटर विला बनाया जाएगा, बात की गई है। अब ये जो चीज़ है वाटर विला, ये है क्या? तो ये वाटर विला, अब आप में से मुझे नहीं पता कितने लोग मालदीव्स गए हैं, मैं तो नहीं गया। अगर आप मालदीव्स गए हैं, वहाँ पर आप लोगों ने देखा होगा बहुत फेमस है टूरिस्ट डेस्टिनेशन के लिए, तो सेम मिलते जुलते वहाँ की तरह ही वाटर विलास बनाने की बात की गई है। कहाँ पे? लक्षद्वीप में। पहला पॉइंट, टोटल कॉस्ट होगी इसकी 800 करोड़ रुपए। और ये काफ़ी अच्छा एक इनिशिएटिव है, वहाँ पे एक बहुत सुंदर जगह है जहाँ तक मैंने सुना है। तो ये काफ़ी ज़्यादा प्रमोट करेगी टूरिज़्म को और जो लोकल रेजिडेंट है वहाँ के, उनको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। इसी के साथ अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए, आप लोगों से मैं पूछता हूँ, स्मॉलेस्ट यूटी कौन सी है इंडिया की, ये आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताना। क्या लक्षद्वीप की कैपिटल क्या है? तो वो है कावरती। और इस समय गवर्नर कौन है? तो वो है प्रफुल्ल के पटेल। तो ये दोनों नाम आपको याद रखने हैं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। अभी हाल ही में इंडिया ने welcome करा है 2 कंट्रीज का, यहाँ पे एक पूछी गई है बट टोटल 2 ने किया है, जिन्होंने एक्सेप्ट कर दिया है इन्विटेशन जो इंडिया की तरफ से उन्हें गया था to join coalition for disaster resilient infrastructure. अब ये CDRI काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैं बताता हूँ कैसे। पहले 2 कंट्रीज कौन से हैं, तो एक है आपका बांग्लादेश और दूसरा है आपका कनाडा। इन दोनों ने अभी हाल ही में इंडिया के कहने पे इसको ज्वाइन किया है। CDRI important इसलिए है क्योंकि CDRI का हेडक्वार्टर जो है वो है न्यू दिल्ली में। टोटल अगर पूछा जाए मेंबर्स क्या है, ये करता क्या है, CDRI के टोटल मेंबर्स हैं 25 कंट्रीज।
प्लस ये जो 25 है इन दोनों को मिला के हुई है, पहले 23 थी, सात इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन और उसके मेंबर। अब ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन मेंबर्स में क्या क्या आ जाते हैं मैं आपको बता दूँ, जैसे एडीबी बैंक है, Asian Development Bank, World Bank Group है, यूनाइटेड डेवलपमेंट प्रोग्राम है, ये सब इसमें आ जाते हैं, सात ऑर्गेनाइजेशन जो है इसमें। तो ये सब मिलके करती क्या है, तो ये सब मिलके प्रमोट करती हैं नए और एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर सिस्टम को किस तरीके से इम्प्रूव किया जाए ताकि जो क्लाइमेट और डिजास्टर रिस्क है उसको थोड़ा सा ध्यान में रख के उसको कंट्रोल किया जाए। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इंडिया के कहने पे ये ज्वाइन किया गया है। हेडक्वार्टर इसका याद रखिएगा सीडीआरआई का, ये है न्यू दिल्ली में और इंडिया में है, इसीलिए इंडिया ने इनविटेशन दिया है। किसने दिया था इनविटेशन इंडिया की तरफ से, तो वो दिया गया था एस जयशंकर जी के द्वारा, जो इस समय हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं। तो ये याद रखिएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। अभी हाल ही में जो पॉलिसी रेपो रेट आया है, आ, हर साल जो बाय मंथली मॉनेटरी पॉलिसी आती है, ये थर्ड आई है इस समय। इसके अकॉर्डिंग RBI ने जो रेपो रेट है और रिवर्स रेपो रेट है उसको क्या रखा है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रोल ऑफ RBI आपके सिलेबस में है, तो आपसे ये चीज़ें पूछी जा सकती हैं एग्जाम में भी। अभी हाल ही में जो ये चेंजेस हुए हैं मैं आपको बता देता हूँ। रेपो रेट यहाँ पे रखा गया है आपका चार परसेंट, रिवर्स रेपो रेट यहाँ पे रखा गया है three point three five percent, M S F यानी कि मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट रखा गया है four point two five percent, bank rate जो है वो रखा गया है 4.25%। अब एक चीज़ याद करने का मैं आपको बता दूं, एमएसएफ और बैंक रेट दोनों हमेशा सेम रहते हैं और ये दोनों हमेशा जो भी रेपो रेट है उससे प्लस 25 बेसिस पॉइंट। अब ये जो आप 0.25 देख रहे हैं इसे बेसिकली बेसिस पॉइंट कहते हैं, तो 25 बेसिस पॉइंट ज़्यादा रहते हैं, तो याद रखने में आपको आसानी होगी। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ सीआरआर यानी कि कैश रिजर्व रेशियो कितना रखा गया है, वो रखा गया है चार परसेंट, और स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो कितना रखा गया है, तो ये रखा गया है अठारह परसेंट। आपको ये सारी अमाउंट वैल्यूज़ याद रखनी है, एग्जाम में कोई भी पूछी जा सकती है। और जैसे कि अभी आई है, अगली जब आएगी उससे पहले शायद आपका एग्जाम कंडक्ट ना हो तो मैं आपको लेटेस्ट भी बता दूंगा। Current Affairs आप लोग देखते रहें। आपसे हो सकता है ये पूछा जाए कि थर्ड में क्या रखा गया था, थर्ड बाय मंथली जो मॉनेटरी पॉलिसी आती है एग्जाम में कई बार ये भी पूछा जाता है कि मॉनेटरी पॉलिसी बनाता कौन है, तो ये RBI बनाता है। याद रखिएगा इन चीज़ों को। अगर यहाँ पे मैं आपको थोड़ी सी चीज़ें और बताऊं, RBI बना कब था, ये स्टैटिक जीके में पूछे जाते हैं। फर्स्ट अप्रैल 1935 में बनाया गया था हिल्टन यंग कमीशन के कहने के ऊपर। चार डेप्यूटी गवर्नर होते हैं, चार डेप्यूटी गवर्नर्स के नाम मैं आपको एक बार जल्दी से बता देता हूँ। एक का नाम है एम के जैन, महेश कुमार जैन, एक का नाम है एम डी पात्रा, माइकल देब देबब्रत पात्रा, एक का नाम है एम राजेश्वर राव और एक का नाम है टी रविशंकर। टी रविशंकर याद रखना अभी हाल ही में बने हैं, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और एक यहाँ पे होते हैं आपके गवर्नर जो है शक्तिकांत दास। तो ये आपको एक क्वेश्चन RBI पे तो ज़रूर एग्जाम में दिखेगा, चांसेस ये हैं कि करंट अफेयर से ही होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। अभी हाल ही में जो खेल रत्न है जिसका नाम राजीव गांधी खेल रत्न था, उसका नाम रीनेम कर दिया गया है और बहुत ही अच्छी चीज़ है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड रखा गया है। जिन्हें आप यहाँ पे देख रहे हैं इनका नाम है मेजर ध्यानचंद जी। अब ये ऐसे हॉकी प्लेयर थे, आप लोग यकीन नहीं करेंगे इतने बेहतरीन हॉकी प्लेयर थे ये कि इनके जब ये खेलते थे तो स्पेशली इनकी स्टिक को चेक किया जाता था कहीं इनकी स्टिक में कोई ग्लू तो नहीं है। इस तरीके के हॉकी प्लेयर थे ये। तो आप लोग देख सकते हैं फाइनली इनको रिकग्नाइजेशन मिला, जो टॉप मोस्ट स्पोर्ट्स अवार्ड होता है। अगर ये आपसे ऐसे पूछा जाए कि स्पोर्ट्स में टॉप मोस्ट अवार्ड कौन सा है, ऐसे तो बहुत सारे मिलते हैं, अर्जुन अवार्ड, द्रोणाचार्य अवार्ड, लेकिन टॉप में भी जो मिलता है वो है खेल रत्न अवार्ड। अब से इसका नाम बदल के रख दिया गया है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड। लेकिन एग्जाम में ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा क्योंकि ये बहुत कॉमन है। आप लोगों से क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि मेजर ध्यानचंद जो है उनका जो बर्थ एनिवर्सरी है उसको नेशन, नेशनल किस नेशनल डे के रूप में मनाया जाता है और वो कब होती है। तो ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में इस तरीके से पूछे जा सकते हैं। तो आपको बता दूं जो हमारा नेशनल स्पोर्ट्स डे होता है इसी महीने August में मनाया जाता है, 29 August को, 29 August को ये नेशनल स्पोर्ट्स डे के रूप में मनाया जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा आप लोगों के लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। हो सकता है आपसे ये पूछा जाए कि नेशनल स्पोर्ट्स डे कब मनाया जाता है, ये क्वेश्चन डायरेक्ट कभी नहीं पूछा जाएगा एग्जाम में, बट ये क्वेश्चन आपसे इस तरीके से पूछा जा सकता है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। MGNCRE यानी कि Mahatma Gandhi National Council of Rural Education ने हाल ही में रिकग्नाइज किया है किस यूनिवर्सिटी को एज डिस्ट्रिक्ट ग्रीन चैंपियन। अब ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो वर्ड है ना ग्रीन, अब यहाँ पे ग्रीन हाइड्रोजन हो, ग्रीन चैंपियन हो, ये सारी चीज़ें आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपके वहाँ पे लिखा भी है सिलेबस में और साइंस टेक पे या फिर रिन्यूएबल एनर्जी पे क्वेश्चन ज़रूर बनता है एग्जाम में। तो ये किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है चितकारा यूनिवर्सिटी को, जो कि पटियाला में है। पटियाला कहाँ पे है? पंजाब में। तो इसे दिया गया है डिस्ट्रिक्ट ग्रीन चैंपियन का अवार्ड एकेडमिक ईयर 2022-2021 के लिए। तो ये याद रखिएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। ये क्वेश्चन आज का वापस से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। ये हमने टेलीग्राम ग्रुप में भी सुबह ही शेयर कर दिया था।
सौ सालों में पहली बार director of zoological survey of India यानी कि जेड एस आई की वुमेन डायरेक्टर बनाई गई है हेड। तो कौन है वो, उनका नाम क्या है जिनको आप यहाँ देख रहे हैं, उनका नाम है धृति बनर्जी। पहली बार ये बनाई गई है सौ सालों के अंदर। और मैंने आपको बताया है जब भी कोई भी चीज़ करंट अफेयर आपका फर्स्ट हो और वुमेन के रिलेटेड हो, वो ऑटोमेटिकली काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। जेड एस आई की अगर मैं बात करूँ तो ये नाइनटीन सिक्सटीन में बनाया गया था, सौ साल से ज़्यादा इसको हो चुके हैं। किस मिनिस्ट्री के अंदर ये काम करता है, तो ये काम करता है ministry of environment forest and climate change के अंडर। हेडक्वार्टर कहाँ पे है, कोलकाता में है। तो आप यहाँ से गेस भी कर सकते हैं, कोलकाता में है। धृति बनर्जी बनाई गई हैं, ये भी कोलकाता से ही है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। अ, अभी हाल ही में किस कंट्री ने जीता है नाइन्थ एडिशन ऑफ फाइड यानी कि इंटरनेशनल चेस फेडरेशन। अब कई बार क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा एग्जाम में, जो फाइड कप है या इसको फिडे कप भी कहते हैं, ये किस स्पोर्ट से रिलेटेड है। पहले तो आपको याद रखना है ये चेस से रिलेटेड है। जीता किसने है इसको, तो इसको जीता है पोलैंड के प्लेयर ने, नाम उनका थोड़ा सा अलग है, जैन। तो ये आप किस तरीके से बोलेंगे वो आप लोगों पे है। क्रिस्टॉफ इनका नाम है, जैन क्रिस्टॉफ, इन्होंने जीता है, पोलैंड के प्लेयर हैं। तो याद रखिएगा ये एडिशन जो है कहाँ पे हुआ था, तो ये एडिशन रशिया में हुआ था, हराया भी इन्होंने रशिया के ही प्लेयर को है। तो याद रखना ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। फा-, अ, फिडे का अगर हम बात करें हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो इसका हेडक्वार्टर है लॉसेन स्विट्जरलैंड में, तो ये भी याद रखना। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। अभी हाल ही में आप लोगों को मैंने बताया था ओलंपिक्स पे एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। जो अभी मेडल लेके आए हैं उनके ऊपर क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत कम हैं। चांसेस ज़्यादातर वो है या तो जो फोर्थ आए हैं स्पोर्ट्स में, आपको ये पूछा जाएगा कौन किस स्पोर्ट्स कैटेगरी से है, मैंने आज सुबह ही सारे बताए हैं आपको। दूसरा क्वेश्चन आपसे जो भी हाल ही में ऑबिचुरीज हो रही हैं, जो लोगों का निधन हुआ है, जो ओलंपिक में कभी ना कभी गए हैं रिप्रेजेंट करने, आपसे ये पूछा जाएगा और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अभी हाल ही में ओलंपियन एस एस नारायण जी का निधन हुआ है, ये किस स्पोर्ट से रिलेटेड है? क्वेश्चन में आप लोग देखेंगे, आप लोगों को लगेगा हाँ यार हॉकी हो सकता है, बट ये फुटबॉलर थे। तो ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा ट्रिकी होगा एग्जामिनर में, आज एग्जाम में आजकल सीधे क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, तो इसको याद रखना। इनका नाम था एस एस, इन्हें प्यार से बब्बू भी कहते थे या बाबू कहते थे, एस एस बाबू नारायण जी, ये फुटबॉलर थे। इन्होंने दो बार फुटबॉल में इंडिया को रिप्रेजेंट किया है। एक बार किया था इन्होंने मेलबर्न में जो 1956 में हुआ था, और एक बार इन्होंने किया था रोम में जो 1960 में हुआ था समर ओलंपिक्स। तो ये याद रखना। अब अगर मैं यहाँ पे आपसे पूछूं कि, अ, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के प्रेसिडेंट कौन है, तो वो वही हैं जिनको मैंने अभी आपको बताया था, प्रफुल्ल पटेल जी वही हैं। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में है। तो बहुत इंपॉर्टेंट होगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर।
हिरोशिमा डे, नागासाकी डे, ये दोनों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कौन सा बम गिराया गया था, उसका नाम क्या था। एसएससी में, एसएसबी में ये इस तरह के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। तो हिरोशिमा डे कब मनाया जाता है? हिरोशिमा डे हर साल 6 अगस्त को मनाया जाता है। वर्ल्ड वॉर सेकंड में जब जापान काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव हो चुका था तो इन पे एटॉमिक बॉम्ब, पहली बार दुनिया का एटॉमिक बॉम्ब गिराया गया था हिरोशिमा पे ही। आ, किसने गिराया था? यूएसए ने गिराया था। उसका नाम क्या था? तो उसका नाम था लिटिल बॉय, जो इस पे गिराया गया था हिरोशिमा पे। अब आपसे पूछा जाएगा नागासाकी डे क्या होता है? ठीक तीन दिन बाद, जब एक बार एटॉमिक बॉम्ब गिरने के बाद जापान नहीं सुधरा या जापान नहीं माना था, जापान में ही ये दोनों जगह हैं, जापान में ही आपका टोक्यो ओलंपिक भी हो रहा है इस समय। ठीक तीन दिन बाद यानी कि 9th August को नागासाकी पे दूसरा एटॉमिक बम गिराया गया था जिसका नाम था फैट मैन। ये दोनों पॉइंट आपको याद रखने हैं। जो हिरोशिमा पे गिराया गया था उसमें कहा जाता है एक लाख चालीस हज़ार लोग मारे गए थे, और फैटमैन के गिरने के बाद कहा जाता है कि चालीस हज़ार लोग मारे गए थे। और उसके बाद वर्ल्ड वॉर ख़त्म हो गई थी, इन्होंने जापान पीछे हट गया था इसके बाद। तो ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट होगा। 6 अगस्त को मनाया जाता है हिरोशिमा डे। बॉम्ब जो गिरे थे इनके नाम याद रखना क्योंकि एग्जाम में काफ़ी कंफ्यूजिंग हो जाते हैं। नागासाकी में जो था वो था फैटमैन। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पानी माह, ये एक कैंपेन शुरू किया गया है इंक्रीज करने का pace of implementation of Jal Jeevan Mission in its launch in which state और यूटी। अब ये आप लोगों को मैंने थोड़ी सी चीज़ें बताई थी। एक अभी आप लोग देखेंगे नेक्स्ट मंथ जो होगा आपका सितंबर का, इसको कहा जाता है पोषण माह के रूप में, यानी कि मंथ ऑफ न्यूट्रिशन पूरा इंडिया ऑब्जर्व करता है। अक्टूबर को मनाया जाता है ब्रेस्ट फीडिंग मंथ के तौर पे इसको दिया जाता है। और नवंबर मैंने अभी आप लोगों को बताया था लंग कैंसर अवेयरनेस वीक के रूप में मनाया जाता है। ये तीन महीने हैं, बट अभी ये पानी माह जो है ये किसने ऑब्जर्व किया है कैंपेन, तो ये किया गया है लद्दाख के द्वारा। बहुत इंपॉर्टेंट है। लद्दाख में जब विंटर आता है तब पानी की बहुत ज़्यादा, वहाँ पे पानी भी जम जाता है, माइनस में टेम्परेचर होता है, जिसके लिए आर्टिफिशियल ग्लेशियर बनाए जाते हैं वहाँ पे काम करने के लिए। और ये जो है ये प्रोग्राम जो है इसका सेकेंड फेज़ है ये बेसिकली। तो पाँच लाख रुपए का अवार्ड दिया जाएगा हर विलेज को जो अनाउंस करेगा पांच हर घर जल विलेजेस ऑफ ईच डिस्ट्रिक्ट। तो ये काफ़ी अच्छा है कि इनका मिशन चल रहा है, जल जीवन मिशन जे जे एम। तो इसको याद रखना। पानी माह कहाँ पे हो रहा है, तो वो हो रहा है लद्दाख में। लद्दाख ने अभी हाल ही में सिक्किम के साथ भी एम ओ you sign किए हैं। इसको 2025 तक ऑर्गेनिक यूटी बनाने के लिए। और हाल ही में आपको एक और चीज़ बता दूं, जो लद्दाख में पंचायत अकाउंट असिस्टेंट का एग्जाम था वो भी होने वाला है नेक्स्ट मंथ, इसकी डेट आ चुकी है, तो जो लोग अप्लाई करेंगे मेरे को बता देना। इंडिया का पहला door step health care scheme launch की गई है किस स्टेट के द्वारा? तो ये लॉन्च की गई है तमिलनाडु के द्वारा। तमिलनाडु के जो सीएम हैं एम के स्टालिन जी, इन्होंने ये हाल ही में लॉन्च की है। इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है मक्कालई थेडी मारुथुवम। तो ये नाम है स्कीम का। पहली हेल्थ केयर डोर स्टेप शुरू की गई है इनके द्वारा। ढाई सौ करोड़ टोटल इसको अलोकेट किए गए हैं। तमिलनाडु के बारे में आपको एक और चीज़ बता दूं, तमिलनाडु के गवर्नर कौन है? तो वो हैं बनवारी लाल पुरोहित जी, तो इनका नाम भी याद रखिएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। अभी हाल ही में कौन सी ऐसी स्टेट है जिन्होंने रिसेंटली लॉन्च किया है कोविड नाइन्टीन डेथ इंफॉर्मेशन पोर्टल, जिसके तहत जितनी भी अभी लोगों की मृत्यु हुई है कोविड के रिलेटेड उनका पूरा ऑथेंटिक डेटा यहाँ पे अवेलेबल होगा। तो ये किया गया है केरला के द्वारा। बहुत सारी कंट्रीज ऐसी हैं जिसमें सबसे बड़ा नाम है चाइना का, जो अपना डेथ रेट छुपा रही हैं। कुछ स्टेट्स पे भी ऐसे इल्ज़ाम लगाए गए थे कि वो भी ये चीज़ें छुपा रही हैं। तो इन्होंने हाल ही में ये लॉन्च किया है जिसमें जितनी भी मृत्यु हुई है कोविड के रिलेटेड, तो वो सारा एक पोर्टल बनाया जाएगा जिसमें सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ पे स्टोर होगी। तो ये केरला ने किया है। तो ये थे आज के important current affairs. I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस लेक्चर को लाइक ज़रूर कर दिया करिए ताकि हमें मोटिवेशन मिले। और मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ। और 7 August तक का टाइम आपका हो चुका है, तो अब आपका वीकली टेस्ट बहुत जल्दी होगा। अब मैं संडे को वीकली टेस्ट नहीं करवाता, मैं रैंडमली एक किसी दिन आपको बताऊंगा कि आज आपका टेस्ट है, ताकि आपको पुराना सारा रिकॉल हो जाए। तो 1 से 7 August तक के Current Affairs को वापस से एक बार रिवाइज कर लेना आज सोने से पहले। Bye bye, take care, all the best. मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ। Good night.